Patna, दिल्ली, Mumbai जैसा शहर हल्का फुल्का नुकसान होगा। नमस्कार, समाचार सुर्खियों में आपका स्वागत है। मैं हूं rangeela 2.0 कबाज में पहले देश दुनिया के खबरों के साथ। तुर्की सीरिया जैसा भूकंप अगर भारत में होगा तो क्या होगा? आज तुर्की सीरिया को लेकर पूरा देश दुनिया में चर्चा। तुर्की सीरिया का अलावे आसपास नौ देशों में खामोशियों का मंजर, कुदरत की कहर। तुर्की सीरिया के नागरिक एक तरफ तो भूकंप और ठंड में जिंदगी और मौत से जूझ रही है, तो दूसरी तरफ आग की गोला ने दस्तक दे रही है शहरवासियों को। अब समाचार विस्तार से। पाँच फरवरी सुबह चार बजकर सत्रह मिनट पर तुर्की सीरिया के कुछ नागरिक तो चैन का नींद ले रहा था, तो कुछ व्यक्ति सुबह का इंतजार कर रहा था। किसी को कुछ सोचने समझने कहने के मौका नहीं दिया। 7.8 की तीव्र झटका से आई भूकंप, सपनों जैसा शहर, इमारत ध्वस्त। तुर्की में इससे पहले दो बार भूकंप आया था, उन्नीस सौ निन्यानवे और 2011 में उतना प्रभाव नहीं पड़ा, लेकिन 5 फरवरी 2023 के भूकंप ने तुर्की सीरिया को पूरा झिकझोर कर रख दिया। पूरे दुनिया में चर्चा। तुर्की सीरिया का अलावा आसपास नौ देशों में खामोशियों का मंजर। अब तक लगभग चालीस हजार नागरिकों की मौत, कई हजारों की संख्या में जिंदा और मुर्दा व्यक्तियों को भूकंप के मलबा से बाहर किया। तुर्की के भूकंप से पृथ्वी दो टुकड़ों में हो गया है, होगा वर्ल्ड मैप सर्वे। तुर्की सीरिया जैसा भूकंप अगर भारत में होगा तो भारत को बाल बाका नहीं होगा, क्योंकि भारत को पिछले कई वर्षों से भूकंप के झटका कई हजारों बार लगी है। Patna, दिल्ली, Mumbai जैसा शहर हल्का फुल्का नुकसान होगा। भारत के कई छोटे बड़े नदी नहर पर बसे हुए शहर समेत तटीय व्यक्ति को भूकंप से उतना नुकसान नहीं होगा जितना कि तुर्की सीरिया में हुआ है। चलते हैं, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए देश दुनिया की खबरें इतना सा।